हेलो दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं I-League से। तो I-League के अपकमिंग सीजन 2024-25 के लिए एआईएफएफ ने फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को ब्रॉडकास्टिंग का टेंडर निकाला है, जहां पे अगर हम क्राइटेरियाज की बात करें तो उन्होंने सबसे पहला क्राइटेरिया रखा है कि आपका भाई मिनिमम सिक्स कैमरा का सेटअप होना चाहिए। उसके अलावा टोटल जो मैचेस होने होने वाले हैं इस I-League में वो होंगे 132 या फिर 156, डिपेंडिंग ऑन दी कितने क्लब पार्टिसिपेट करते हैं, क्योंकि आपके 12 क्लब तो फाइनलाइज है, बट अभी भी जो आपके आई आपकी इंडिया अंडर 20 का जो पार्टिसिपेशन है उसके ऊपर अभी भी डाउट बना है ड्यू टू दी फाइनेंशियल, आप सबको पता है कि कंस्ट्रेंट। तो अगर वो पार्टिसिपेट करेंगे देन आपके 13 क्लब टोटल पार्टिसिपेट करेंगे इस सीजन I-League में, एंड देन 156 मैचेस का यहाँ पे ब्रॉडकास्टिंग होगा। तो that's the good thing because last season हम सबको पता है कि कुछ सिलेक्टिव मैचेस का ही I-League में ब्रॉडकास्ट हुआ था, बट इस सीज़न आपको यहाँ पे ऑलमोस्ट पूरे सीज़न का यहाँ पे ब्रॉडकास्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड वेन्यूज़ यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे सेम ही हैं, लेकिन एक यहाँ पे होशियारपुर नया यहाँ पे वेन्यू के तौर पे ऐड हुआ है, जहाँ से मोस्ट प्रोबेबली दिल्ली एफसी अपने जो होम मैचेस है वो खेलने वाली है। मंजेरी से गोकुलम केरला अपने होम मैचेस खेलेगी। देन बेंगलुरु से ऑब्वियसली एससी बेंगलुरु यहाँ पे अपने जो मैचेस है वो खेलने वाला है। सो इस सीज़न का भी I-League भाई धमाकेदार होने वाला है। एंड आई थिंक जिस तरह से टीमों ने अपनी यहाँ पे साइनिंग्स की है, जिस तरह से आई थिंक डेम्पो और उस तरह के क्लबों की वापसी हुई I-League में, तो एक अलग तरीके का एक्साइटमेंट है। इंटरकासी एंड श्रीनिधि डेक्कन, राजस्थान यूनाइटेड को नए ओनर मिले हैं। सो एक आई थिंक काफ़ी कंपिटेटिव I-League होने वाला है। एंड लेट होप सो कि इसको प्रोफेशनल मैनर में ए एफ एफ ऑर्गेनाइज कर पाए। लेट मी नो गाइस आप कितने एक्साइटेड हो इस सीजन के I-League के लिए। एंड मोस्ट प्रोबेबली आपको यहाँ पे नाइनटीन्थ या फिर ट्वेंटियथ अक्टूबर से जो I-League है वो किक ऑफ होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड उनका जो फिक्सर्स है वो भी आपको बहुत जल्द यहाँ पे अनाउंसमेंट एएफएफ की ओर से होता होता हुआ देखेगा। So that's the news regarding I League. Next अब बात करते हैं Santosh Trophy के बारे में। तो Santosh Trophy का सेवेंटी एट्थ एडिशन का जो फाइनल राउंड है वो इस साल यहाँ पे तेलंगाना के हैदराबाद में खेला जाएगा, गोचीबोली स्टेडियम में, जो कि रिसेंटली ही रिनोवेट हुआ है। एंड वहाँ पे हमारी नेशनल टीम ने भी इंटर कॉन्टिनेंटल कप खेला। Last year final round Santosh trophy का अरुणाचल प्रदेश में खेला गया था, इस बार तेलंगाना को पिक किया गया है। एंड टोटल फाइनल राउंड में ट्वेल्व स्टेट की जो टीम है वो पार्टिसिपेट करेगी, जिसमें से एक होस्ट तेलंगाना को ऑलरेडी यहाँ पे क्या बोलते कि बाय मिल चुका है। देन लास्ट ईयर की जो दो फाइनलिस्ट थी सर्विसेज, जिन्होंने Santosh Trophy जीता, एंड गोवा, उनको भी बाय मिल चुका है। तो बाकी जो नौ प्लेस है उसके लिए यहाँ पे उससे पहले क्वालिफाइंग राउंड खेले जाएंगे, जिसके लिए नौ ग्रुप का भी अनाउंसमेंट कर दिया है। एंड इस सारे नौ ग्रुप के विनर होंगे वो यहाँ पे फाइनल राउंड खेलने दिसंबर के फर्स्ट वीक में मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे Santosh Trophy के जो फाइनल राउंड है वो तेलंगाना में होते हुए देखने को मिलेंगे। तो लेट्स सी इस बार का Santosh Trophy का या फिर नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप का विनर कौन बनता है वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। लेट मी नो गाइस आप क्या सोचते हो इसके बारे में, कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन जरूर बताइए। नेक्स्ट अब बात करते हैं Bordoloi trophy के बारे में, जिसको यहाँ पे आसाम की गुवाहाटी स्पोर्ट एसोसिएशन ऑर्गेनाइज करती है हर साल। 72 ईयर ओल्ड फुटबॉलिंग टूर्नामेंट है एंड नॉर्थ ईस्ट में एंड आसाम में डेफिनेटली यहाँ पे काफ़ी प्रेस्टिजियस टूर्नामेंट है। तो उसको यहाँ पे उन्होंने उनका जो फॉर्मेट है उनको कम्प्लीटली यहाँ पे रिवैम्प कर दिया है एंड एक ग्रैंड मैनर में यहाँ पे ऑर्गेनाइज वो करने जा रहे हैं। एंड जनवरी से ये टूर्नामेंट यहाँ पे 2025 में खेला जाएगा, जहाँ पे टोटल 280 प्लस क्लब पार्टिसिपेट करेंगे। 45 डेज का ये टूर्नामेंट होगा। 5600 प्लेयर इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। एंड जिस तरह से इनका फॉर्मेट रखा है कि भाई पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल से टूर्नामेंट स्टार्ट होगा, जहाँ पे सभी के सभी जो 35 डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट में जो यहाँ पे आठ क्लब होंगे वो पार्टिसिपेट करेंगे। फिर वहाँ से जो 35 विनर निकलेंगे वो यहाँ पे सेकंड राउंड खेलेंगे। फिर वहाँ से जो group winner and second place टीमें होंगी वो यहाँ पे फाइनल राउंड खेलेंगे। एंड फाइनल राउंड में फिर यहाँ पे गुवाहाटी प्रीमियर लीग के विनर्स, रनर अप्स एंड उसके अलावा यहाँ पे इंडिया से या फिर आउटसाइड से कोई क्लब भी पार्टिसिपेट करेगा। तो एक बड़े मैनर में यहाँ पे टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज वो करने जा रहे हैं। That's a great to see इस तरह के जो आपके हिस्टोरिकल टूर्नामेंट है एंड जिसके साथ लोगों के सेंटिमेंट या फिर एक और यहाँ पे काफ़ी सालों से जो ऐसे होते आ रहे हैं, इस तरह के टूर्नामेंट को इस तरह से रिवैम्प करना आई थिंक काफ़ी ज़रूरी है। एंड जिस मैनर में उन्होंने रिवैम्प किया है एंड जिस तरह का फॉर्मेट अभी डिज़ाइन किया है, वहाँ पे डेफिनेटली उनके जो वहाँ के लोकल प्लेयर्स एंड क्लब है उनको यहाँ पे ज़्यादा फायदा है। क्योंकि आप देखिए डिस्ट्रिक्ट लेवल में एक डिस्ट्रिक्ट में आठ क्लब पार्टिसिपेट करेंगे तो उनके थर्टी फाइव डिस्ट्रिक्ट है, तो आप देखिए कितने क्लबों को, कितने प्लेयरों को वहाँ पे मौका मिल रहा है एंड उनको यहाँ पे आगे जाके बड़े क्लब के सामने खेलने का भी मौका मिल सकता है। आसाम गवर्नमेंट भी इसमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर रही है। रिसेंटली हमने देखा कि भाई बांदोदकर ट्रॉफी को गोवा ने जिस तरह से रिवैम्प किया है, गोवा फुटबॉल एसोसिएशन ने, तो दैट्स ऑल्सो गुड पार्ट जहाँ पे गोवा स्टेट गवर्नमेंट ने भी सपोर्ट किया। तो ये जो हिस्टोरिकल आपके टूर्नामेंट है, जैसे अभी रोवर्स कप को डेफिनेटली भाई यहाँ पे वीफा है उनको रिवैम्प करना चाहिए, वो भी भाई एक हिस्टोरिकल टूर्नामेंट रहा है। फेडरेशन कप के बारे में हम एएफएफ से काफ़ी बार सुन चुके हैं, बट उसके बारे में वो कुछ कर नहीं पा रहे हैं। डीसीएम कप दिल्ली का है, वो भी एक हिस्टोरिकल टूर्नामेंट रहा है फुटबॉल के लिए। तो ये जो हिस्टोरिकल टूर्नामेंट है इनको भाई इस तरह से ही आपको वापस लाना पड़ेगा। एंड जितने ज़्यादा आप लोअर लेवल पे इस तरह के कप क्लब कंपटीशन बढ़ा पाएंगे, आपका एक क्या बोलते हैं कि हिस्टोरिकल टूर्नामेंट भी वापस आ जाएगा एंड उसके साथ आपका क्लब कंपटीशन भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। सो आई थिंक वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो I think it's a great step from the Assam government and Guwahati sport association की जिस तरह से उन्होंने bordoloi trophy को रिवैम्प किया है एंड जिस मैनर में वो ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं। I am really excited. Let me know guys आपके क्या ओपिनियन है इसके बारे में, कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन ज़रूर बताइए। लास्ट में बात करते हैं isl के बारे में। तो isl में भाई कल Mumbai city versus Bengaluru FC का जो मुकाबला था वो नील नील से ड्रॉ रहा। एंड गेम वीक फोर की अगर आप शुरुआत देखें तो पहले दो मैचेस भाई जीरो जीरो से ड्रॉ रहे एंड एक भी गोल अभी तक नहीं हुआ है। So that's the only disappointing part. But एक अच्छी फाइट दोनों क्लब के बीच में देखने को मिली। मुंबई सिटी यहाँ पे थोड़ा सा एग्रेसिव अप्रोच लेके आई थी एंड यहाँ पे अगर हम बीएफसी की बात करें तो उनका थोड़ा सा प्रैग्मेटिक अप्रोच था। डिफेंसिवली उन्होंने ज़्यादा यहाँ पे क्या बोलते कि इस गेम को खेला एंड आई थिंक डिफेंड भी उन्होंने अच्छा किया। एंड मुंबई सिटी की थोड़ी सी यहाँ पे टेक्टिक्स ये थी कि यहाँ पे जिस तरह से बी प्रेस करती है तो उनको लॉन्ग बॉल ज़्यादा खेलने पड़े, जो कि पीटर केटकी ने भी पोस्ट मैच में बोला। लेकिन उन्होंने एक चीज़ बोली कि हमारे लिए पॉजिटिव साइन ये है कि हमने गोल आज कंसीड नहीं किया है, बिकॉज लास्ट टू मैचेस में उन्होंने दो दो मैचेस में पाँच गोल कंसीड कर दिए थे। तो आई थिंक बैकलाइन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखी। वहाँ पे भी लेफ्ट बैक पे आप देखिए नथन रोड्रिगुस जो कि एक यंगस्टर है, उन्होंने आई थिंक काफ़ी प्रॉमिसिंग यहाँ पे परफॉर्मेंस दी है। उसके अलावा वालपुया ने भी राइट बैक पे बढ़िया खेल रहा है, so that's a good sign. I think दोनों काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर दिखे। दूसरी साइड बीएफसी की अगर हम बात करें तो भाई चार मैचों में अभी तक एक भी गोल उन्होंने कंसीड नहीं किया है। So that's the incredible record and I think defensively they are looking absolutely brilliant. जिस तरह से भाई कल भेके ने परफॉर्मेंस दी है, आई थिंक जिस तरह से निकोलस कैरेलिस को उन्होंने मार्क किया या फिर जिस तरह से जो यहाँ पे विंग से अटैक आ रहे थे उनको जिस तरह से उन्होंने नेगोशिएट किया, I think that's a brilliant performance from Rahul Bheke. यहाँ पे रोशन सिंह आई थिंक जो अपने पुराने टच है उसमें वापस आते हुए दिख रहे हैं, so that's also good, very good to see. Nikhil Pujari ने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी, देन सुरेश वांगजाम ने मिडफील्ड में अच्छी परफॉर्मेंस दी। तो बीएफसी के लिए भी lot of positive and I think उनके लिए भी ये पॉजिटिव रिजल्ट है, क्योंकि मुंबई सिटी जैसी टफ टीम को यहाँ पे अवे में एक पॉइंट लेके आना, I think in their title race और shield race, I think that's a very important result. दूसरी साइड Mumbai City FC के लिए डेफिनेटली सीजन की शुरुआत उतनी अच्छी आप नहीं मानेंगे, क्योंकि तीन मैचेस में सिर्फ दो ही पॉइंट हासिल कर पाए हैं। बट आई थिंक परफॉर्मेंस उनकी यहाँ पे देखिए आ रही है, चांसेस वो क्रिएट कर रहे हैं, it's just finishing जो कि एट द मोमेंट वो अभी भी मिस लग रहा है। एंड आई थिंक काफ़ी सारे फॉरेन प्लेयर नए आए हैं तो थोड़ा सा वो आई थिंक सेटल डाउन होने में टाइम लग, लगेगा। उतना आपको आपको जो फ्लूइडिटी लास्ट सीजन जैसे दिख रही थी उतनी नहीं दिखेगी, but overall a good game and let's see आगे दोनों टीमों का किस तरह से आफ्टर द इंटरनेशनल ब्रेक किस तरह से परफॉर्मेंस कंटिन्यू रहता है, that will be interesting to see. Let me know guys आपके क्या ओपिनियन थे इस गेम के बारे में, कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिए। अब बात करते हैं आज के मैच के बारे में। तो आज भाई Odisha FC टेक ऑन करने जा रही है kerala blasters को। सो ये भी एक काफ़ी एक्साइटिंग मुकाबला होगा because both the team coming up with the high on confidence. Sergio Lobera ने भी बोला कि लास्ट मैच जो उन्होंने जमशेदपुर के साथ जीता उससे डेफिनेटली टीम में को फिर से कॉन्फिडेंस आया है एंड सीजन की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी, but that's the great win against Jamshedpur. And दूसरी साइड मिकेल स्टार ने भी बोला कि अवे में नॉर्थ ईस्ट के सामने हमने ड्रॉ निकाला है एंड जिस तरह से सेकंड हाफ में kerala blasters ने उस मैच में परफॉर्मेंस दी थी तो that's the great performance. And दोनों टीमों की जो प्लेइंग स्टाइल है वो थोड़ी सी सिमिलर सी है, थोड़ा सा पोजीशन बेस्ड फुटबॉल खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो उस सेंस में भी आई थिंक एक एक्साइटिंग गेम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। kerala blasters के लिए प्लस पॉइंट ये है कि एड्रियन लूना यहाँ पे वापस आ चुके हैं, लास्ट मैच में कुछ मिनट खेले थे, मोस्ट प्रोबेबली इस मैच में वो स्टार्ट भी करे। And Noah Sadaoui is in great form, Mohammad Aiman is looking good, Vibin Mohanan is looking good, so that's the positive sign for Kerala Blaster. दूसरी साइड odishafc के लिए भी अच्छी चीज़ ये है कि भाई मुर्तदा फोल ने गोल मारा है एंड बैकलाइन ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी जमशेदपुर के सामने अगर आप ओवरऑल देखें तो। देन मिडफील्ड में आप देखिए Hugo Boumous, Ahmed Jahouh, Puitea is looking good. Front में डिएगो मॉरिसियो ने भी गोल मार दिया है। सो इजाक का परफॉर्मेंस आप भूल नहीं सकते जिस तरह से उन्होंने दिया था। सो आई थिंक कांटे की टक्कर में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। I am seeing a one one draw. Let me know guys आपका क्या प्रेडिक्शन है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। लास्ट में बात करते हैं i-League 3 के बारे में। तो i-League 3 में भाई अब सिर्फ दो दिन बचे हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे जो कोलकाता का क्लब है डायमंड हार्बर, उन्होंने ऑलरेडी i-League 2 के लिए क्वालिफाई कर दिया है।
देन यहाँ पे S A T Tirur and Chinmari F C, ये भी यहाँ पे ऑलमोस्ट फाइनलाइज है कि उन्होंने I-League 2 के लिए क्वालिफाई कर लिया है। दोनों ग्रुप से तीन तीन टीमें I-League 2 के लिए क्वालिफाई होगी, लेकिन उसमें से दो टीमें जो फर्स्ट एंड सेकंड प्लेस टीमें हैं वो इस सीजन के I-League 2 के लिए क्वालिफाई होगी, जबकि जो थर्ड प्लेस टीमें होगी वो यहाँ पे नेक्स्ट सीजन के I-League के i-League 2 के लिए क्वालिफाई होगी। तो इस तरह से सिनेरियो रहने वाला है। तो पांच टीम के ग्रुप में सिर्फ दो ही टीमें क्वालिफाई नहीं हो पाएगी, आपकी तीन टीमें i-League 2 के एडिशंस के लिए क्वालिफाई हो जाएगी। सो ये तीन क्लब का तो ऑलमोस्ट डन हो चुका है। बाकी आज एंड कल जो i-League 3 के मैचेस बचे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि बाकी की तीन टीमें कौन सी होती है जो i-League के लिए क्वालिफाई होती है। So let me know guys what do you think about that, comment section में बता दीजिए। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like, share and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।